Hello everyone, management Mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे ethical decision making. तो नेक्स्ट आप देखते हैं कि इससे रिलेटेड कौन कौन से टॉपिक आप इस वीडियो में देखेंगे। तो हम देखेंगे कि ethical decision making क्या होता है, इसकी क्या Process होती है और कौन से Factors होते हैं जो किसको इन्फ्लुएंस करते हैं। इनको डिटेल में देखने से पहले डिस्क्रिप्शन में आप बिजनेस एथिक्स से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। पहले हम देखते हैं कि ethical decision making क्या होता है। तो ethical decision making एक Process है जिसमें कि लोग जो हैं डिफरेंट एथिकल रूल्स, प्रिंसिपल या गाइडलाइंस के बेसिस पे अफेक्ट होते हैं। मतलब जब भी वो कोई डिसीजन ले रहे हैं तो उसमें वो जो भी एथिकल रूल्स हैं, मोरल आपके प्रिंसिपल्स होते हैं, गाइडलाइंस होती हैं, उनको फॉलो करके किसी भी डिसीजन को लेते हैं। और डिसीजन आप बहुत सारे ऑप्शन में से इवेल्युएशन करते हैं और फिर सिलेक्ट करते हैं कि कौन सा ऑप्शन आपके लिए बेस्ट है। तो ये होता है ethical decision making. Decision making के कॉन्टेक्स्ट में जो एथिक्स होते हैं ये आपके पर्सनल स्टैंडर्ड होते हैं सही और गलत के बारे में, और ये बेसिस होते हैं एथिकली आप कैसे सेंसिटिव डिसीजंस को लेंगे उनके लिए। तो ethical decision making एक कॉग्निटिव Process है जिसमें कि आप एथिकल प्रिंसिपल, रूल्स, गाइडलाइंस को फॉलो करते हैं ताकि आप इंडिविजुअल या ग्रुप के साथ जो भी एक्शन लिए जा रहे हैं वो एथिकली हो। तो सिंपली बोला जाए तो ethical decision making कि जब भी आप कोई डिसीजन ले रहे हैं, डिसीजन मतलब कि आपके पास बहुत सारे अल्टरनेटिव ऑप्शन है, आप उसमें से बेस्ट ऑप्शन को चूज करते हैं, वो आपका डिसीजन होता है। उस डिसीजन को लेते टाइम पे आप रूल्स, प्रिंसिपल और गाइडलाइंस को फॉलो करते हैं, तो वो होता है ethical decision making. नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्या Process होती है ethical decision making की। तो इसमें सेवन स्टेप्स होती है। फर्स्ट आता है identify the ethical problem, second है कलेक्ट रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन, थर्ड है एवेल्युएट द इन्फॉर्मेशन, फोर्थ है कंसीडर अल्टरनेटिव्स, फिफ्थ है मेक अ डिसीजन, सिक्स्थ है एक्ट और इम्प्लीमेंट और सेवंथ है रिव्यू द एक्शन। अब हम इनको डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट आता है आइडेंटिफाई द एथिकल प्रॉब्लम। जो डिसीजन मेकर होता है वो डिटरमाइन करता है कि क्या प्रॉब्लम्स आ रही है, उसको पहचानता है। तो क्या पॉसिबल वॉयलेशन हो सकते हैं रूल्स के, मतलब एथिकल प्रिंसिपल के, सोसाइटल लॉज के या ऑर्गेनाइजेशनल स्टैंडर्ड और पॉलिसीज के, आप उनको पता करते हैं। तो आप यहाँ पे पोटेंशियल कॉन्सिक्वेंसेस को देखते हैं कि क्या रिजल्ट होंगे, क्या आप उन चीज़ों को अवॉइड कर सकते हैं, क्या आप एक्शन लेंगे या आप उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहले आप एथिकल प्रॉब्लम को जानते हैं कि कहाँ पे आपने रूल्स का वॉयलेशन किया है या कुछ एथिकल प्रिंसिपल्स लॉ को आपने फॉलो नहीं किया है। फिर सेकंड आता है कलेक्ट रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन। जो डिसीजन मेकर होता है वो पॉसिबल इन्फॉर्मेशन को इकट्ठा करता है। जो कॉन्सिक्वेंशियल फोकस है वो डिसीजन मेकर को बताते हैं। तो आप यहाँ पे मेजर करते हैं किस टाइप, डिग्री या अमाउंट से आपने हार्म किया है, मतलब आप उससे रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन को इकट्ठा करते हैं। फिर आता है इवेल्युएट द इन्फॉर्मेशन। एक बार जब इन्फॉर्मेशन इकट्ठा हो जाती है फिर डिसीजन मेकर अप्लाई करता है उस टाइप के स्टैंडर्ड या असेसमेंट क्राइटेरिया को कि आप सिचुएशन को कैसे इवेल्युएट करेंगे। तो यहाँ पे आप इन्फॉर्मेशन को इवेल्युएट करते हैं कि कौन सी इन्फॉर्मेशन आपके काम की है, कितनी काम की, किन इन्फॉर्मेशन पे आपको फोकस करना है। फिर जो डिसीजन मेकर होता है वो एथिकल थ्योरीज को देखता है, जिसमें कि आपकी राइट, जस्टिस और यूटिलिटिज्म थ्योरी आती है। तो यूटिलिटिज्म में जो डिसीजन मेकर होता है वो देखता है कि कोई भी आउटकम के जो भी एक्शन है, मतलब जो आपको ज्यादा अच्छा दे, मैक्सिमम गुड हो, उन डिसीजंस पे आप जाते हैं। फिर आता है राइट, ये बताता है कि जो डिसीजन मेकर होता है जो चीजें सही होती है उस पर करता है जो आपके डिसीजन को अफेक्ट कर रहा है। और जस्टिस बताता है कि आपका फोकस होता है कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। तो इन थ्योरीज के बेसिस पे आप इवेल्युएट करते हैं इन्फॉर्मेशन को। फिर फोर्थ आता है कंसीडर अल्टरनेटिव्स। यहाँ पे जो डिसीजन मेकर होता है वो जनरेट करता है कि क्या एक्शन अल्टरनेटिव्स उसके पास अवेलेबल है, तो वो उसके लिए जो भी दूसरे लोगों के एक्शन है उनको कन्फ्रंट करता है, हायर अथॉरिटीज की तलाश करता है कि वो उनको मिल जाए ताकि वो अल्टरनेटिव्स उनको बता सके कि क्या क्या ऑप्शंस हो सकते हैं, और जो चीजें चल रही है आप उसमें चेंज करते हैं, उसके डायरेक्शन में चेंज करते हैं। फिर आता है मेकर डिसीजन। अब यहाँ पे डिसीजन मेकर देखता है कि जो हमने इवेल्युएशन किया था क्राइटेरिया का कि हम किस बेसिस पे इवेल्युएट कर रहे हैं इन्फॉर्मेशन को, उसके बेसिस पे हम डिसीजंस को लेते हैं। जो डिसीजन मेकर होता है वो अल्टरनेटिव में से चूज करता है कि कौन से एक्शंस पे उसको जाना चाहिए जो कि एथिकल थ्योरीज उस ऑप्शन को सपोर्ट करती है, उस डिसीजन को सपोर्ट करती है। और यहाँ पे आप अदर इवेल्युएशन के क्राइटेरिया का भी यूज करते हैं decision making process में। फिर आता है सिक्स्थ, एक्ट और इम्प्लीमेंट। जो डिसीजन मेकर है वो अगर एक्चुअली में किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहता होगा तो वो यहाँ पे उस चीज के लिए एक्शन लेता है। इसके पहले फोर्थ में हमने देखा था कि क्या क्या अल्टरनेटिव ऑप्शन है, वो फिफ्थ में हमने देखा था कि कौन से ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अब सिक्स में आता है कि जो भी डिसीजन आपने लिया है फाइनली कि आपको किन डिसीजन पे जाना है जो कि एथिकली सही है, जो कि एथिकल प्रिंसिपल थ्योरीज को फॉलो करता है, उन रूल गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग है, अब आप उसको इंप्लीमेंट करते हैं, उसको Process में लेके आते हैं, मतलब उस डिसीजन पे काम करते हैं। फिर आता है सेवंथ, रिव्यू द एक्शन। जब आपने एक्शंस को ले लिया है तब आप देखते हैं कि उस एक्शंस के क्या रिजल्ट आए। जो डिसीजन मेकर होता है वो रिव्यू करता है कि जो भी उसने एक्शंस लिए थे उससे क्या उसको रिजल्ट्स मिल रहे हैं। तो यहाँ पे डिसीजन मेकर पता करता है कि जो भी प्रॉब्लम थी वो कितनी सॉल्व हो पाई है, उसमें कुछ चेंजेस करने की जरूरत है या फिर से decision making process को स्टार्ट करने की जरूरत है, तो वो यहाँ पे रिव्यू किया जाता है, मतलब जो भी आपने डिसीजन लिया उसका फीडबैक मिलता है आपको। नेक्स्ट हम देखेंगे कि कौन से Factors होते हैं जो कि इन्फ्लुएंस करते हैं ethical decision making को। तो इसमें 5 कैटेगरीज में आते हैं। फर्स्ट आता है इंडिविजुअल फैक्टर, सेकंड है रिलेशन फैक्टर, थर्ड है ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर, फोर्थ है सिचुएशनल फैक्टर और फिफ्थ है सोसाइटल Factors. इनको डिटेल में देखते हैं। तो फर्स्ट आता है इंडिविजुअल फैक्टर। इंडिविजुअल Factors वो Factors होते हैं जो कि इंडिविजुअली किसी पर्सन से रिलेटेड होते हैं, मतलब उसकी एज। जो लोग ज्यादा एज वाले होते हैं वो ज्यादा एथिकल होते हैं कंपैरिजन टू जो लोग छोटे होते हैं उनके कंपैरिजन में। वैसे ही बात करें लोग का एटीट्यूड कैसा है, कोई एथिकली ज्यादा होगा उसका एटीट्यूड, किसी का अनएथिक्स पे ज्यादा एटीट्यूड होगा। फिर आता है अवेयरनेस और रिकॉग्निशन, मतलब लोगों को कितना पता है एथिकल इश्यूज के बारे में, कुछ लोगों को ज्यादा पता होगा, कुछ को कम पता होगा। कम्युनिकेशन कैसा है, एजुकेशन, अगर हाई एजुकेशन होगी तो आप अच्छी तरीके से एथिक्स को फॉलो कर रहे हैं, एथिकली डिसीजंस को लेंगे, और कम एजुकेशन होगी तो आप नहीं करेंगे। आपका ईगो का स्ट्रेंथ, एम्पैथी, इमोशनल फीलिंग्स, आपका वर्क एक्सपीरियंस, अगर एक्सपीरियंस आपका ज्यादा है तो आप ज्यादा एथिकल होंगे, कम होगा तो कम होंगे। फील्ड में डिपेंडेंसी कितनी है, individuality, intuitions, knowledge, locus of control. Locus of control external भी हो सकता है और इंटरनल भी हो सकता है। एक्सटर्नल कंट्रोल बताता है कि आप जो भी फ्लो चल रहा है उसके साथ जा रहे हैं, वहीं इंटरनल कंट्रोल बताता है कि आप इसमें बिलीव करते हैं, खुद के एफर्ट्स और स्किल्स के बेसिस पे आप एथिक्स को फॉलो करते हैं। मोरल इंटेंशंस आपके कैसे, रिलीजन, रिस्पॉन्सिबिलिटी आप कितनी, अगर ज्यादा रिस्पॉन्सिबल है तो आप ज्यादा एथिकल होंगे, ज्यादा स्किल्स होगी तो ज्यादा एथिकल होंगे, मतलब जो भी चीजें आपके अंदर इंडिविजुअल में ज्यादा होगी तो आप ज्यादा एथिकली बिहेव करते हैं। फिर आता है रिलेशंस Factors. रिलेशन Factors बताता है कि क्या कैरेक्टरिस्टिक्स और एस्पेक्ट आपके इंटर रिलेटेड होते हैं, वो आपके ethical decision को इन्फ्लुएंस करेंगे। तो इसमें फर्स्ट आता है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पेशेंट या क्लाइंट, कि क्लाइंट के अंदर कैसे कैरेक्टरिस्टिक्स है, उनका कॉपरेशन, कल्चर का बैकग्राउंड, जेंडर, डिपेंडेंसी, एजुकेशन का लेवल, वो सब इंपैक्ट डालता है एथिक्स पे। फिर आता है एपिस्टेमोलॉजी, ये एक थ्योरी है नॉलेज या मेथड्स वैलिडिटी स्कोप के रिगार्डिंग, जो कि डिफरेंस को बताती है जस्टिफाई बिलीफ्स और ओपिनियन के बीच में। पावर असिमेट्रिक, पेशेंट क्लाइंट की साइकोलॉजिस्ट रिलेशनशिप कैसे उनके उनके अच्छे होंगे तो वो दोनों एथिकली बिहेव करेंगे, नहीं होंगे तो अनएथिकली बिहेव करते हैं। सिग्निफिकेंट अदर या सपोर्टिव नेटवर्क, कि आपका नेटवर्क कितना सपोर्टिव है, अगर ज्यादा सपोर्ट करता है तो आप एथिकल हैं, कम सपोर्ट करता है मतलब लोगों की प्रॉब्लम से आप सुन नहीं रहे, उन इश्यूज को सॉल्व नहीं कर रहे तो आप अनएथिकल हैं। तो ये रिलेशनशिप Factors जो कि आपको इन्फ्लुएंस करते हैं। फिर आता है ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर, ऑर्गेनाइजेशन की वैल्यूज जो कि बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस करती है आपके डिसीजंस को। अगर एम्प्लॉयज ऑर्गेनाइजेशन का कल्चर एथिकल है तो वो ज्यादा एथिकली बिहेव करेंगे और नहीं है तो अनएथिकल तरीके से डिसीजन लेते हैं। तो कोड ऑफ ethics क्या है, मतलब आप पे जो कोड ऑफ ethics जो सारे लोग फॉलो करें, अगर वो अच्छे से बने हुए हैं तो आप ज्यादा एथिकली बिहेव करते हैं, नहीं बने तो नहीं करते। कॉन्सिक्वेंसेस मतलब आपको पता है कि कुछ भी करने से उसका क्या रिजल्ट आएगा। एक्सटर्नल प्रेशर मतलब कितने आप लॉ रूल्स रेगुलेशन को फॉलो कर रहे हैं जो लीगली बने हुए हैं।
ऑर्गेनाइजेशन का ग्रुप नॉर्म्स और कल्चर कैसा है, ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर कैसा है, वर्क प्लेस पे मल्टी डिसिप्लिनरिटी कितनी है, तो ये ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड फैक्टर जो कि एथिकल डिसीजंस को अफेक्ट करते हैं। फिर आता है सिचुएशनल फैक्टर कि पर्टिकुलर सिचुएशन में कुछ Factors आपको अफेक्ट करते हैं कि उन सिचुएशन के अकॉर्डिंग आप एथिकली या अनएथिकली के तरीके से बिहेव करते हैं। तो फर्स्ट आता है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द सेटिंग कि जो भी पर्टिकुलर एरिया में पर्टिकुलर इशू हो रहा है वहाँ पे कैसी सेटिंग्स है, क्या इश्यूज हैं, उसमें लोग कितना पार्टिसिपेट कर रहे हैं, किस टाइप का इश्यूज है, तो वो आपके डिसीजन को इन्फ्लुएंस करेगा। क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, मतलब आपको पता है कि वहाँ पे क्या डिसीजन लेने से क्या रिजल्ट आएंगे। फाइनेंस, जॉब के कॉन्टेक्स्ट से भी आप सोचते हो क्या क्या आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है पर्टिकुलर सिचुएशन में, तो ये कुछ सिचुएशनल Factors जो कि आपको एथिकली इन्फ्लुएंस करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने कुछ एक्सीडेंट देखा तो आप उस टाइम पे उसको बचाने की कोशिश करेंगे, एम्बुलेंस को बुलाएंगे या आप वहां से चले जाएंगे कि आप पे ब्लेम ना आ जाए। तो ये सिचुएशनल फैक्टर कि आप उस पर्टिकुलर सेटिंग में इश्यूज में क्या रिजल्ट आएंगे, आप उन सारी चीजों को आ, सोच के पर्टिकुलरली तरीके से रिएक्ट करते हैं, तो वो सब सिचुएशनल फैक्टर। फिर आता है सोसाइटल फैक्टर। सोसाइटल फैक्टर जो कि आपकी सोसाइटी से रिलेटेड होते हैं, जिसमें कि आपका एनवायरनमेंट, पर्टिकुलर जो एरिया है वहां के लोग, एनवायरनमेंट कैसा है तो वो आपको अफेक्ट करेगा। हेल्थ केयर सिस्टम कैसे है, नेशन और कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में आप देखेंगे गवर्नमेंट कितना इन्वॉल्व होती है, गवर्नमेंट कितना एथिकली लॉज अगर ज्यादा बने हुए हैं, रूल्स रेगुलेशन ज्यादा है तो सारे लोग ज्यादा एथिकली बिहेव करेंगे। पॉलिटिक्स, जो पॉलिटिकल पार्टीज है वो किस तरीके से लोगों पे इम्पैक्ट डाल रही है, वो क्या रूल्स रेगुलेशन लोगों को बोल रही है कि उनको फॉलो करना है, और रिलीजन। तो ये सोसाइटी से रिलेटेड फैक्टर जहाँ पे कि आप रह रहे हैं, तो सोशो कल्चर फैक्टर आपको अफेक्ट करेंगे एथिकली और अनएथिकली बिहेव करने में। तो हमने देखा कि क्या क्या Factors जो कि ethical decision making में आपको अफेक्ट करते हैं। तो इस वीडियो में आपने पढ़ा कि ethical decision making क्या होता है, इसकी Process और कौन से Factors जो कि आपको अफेक्ट करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए, और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.